अब बूर्णिंग स्टुडेंट्स इस वीडियो इस ब्रोट वाइए एम दिन चीन इसकेंडी स्कूल कलायत और मैशल्फ सचिन राना पीज़ेटी मैथेमेटिक्स तो हम 11 ख्लास में फर्स्ट चैप्टर है मैथेमेटिक्स का सेट वह पढ़ रहे थे और सो प्रिविस वीडियो थे उसमें हमने पढ़ा है कि सेट क्या होते हैं पहचानें हैं कैसे कि कोई भी क्लेक्शन है वो सेट कप क्यालाय जाएगा प्रेजेंट कैसे करेंगे सेट को टाइप सोफ सेट्स ठीक है तो सबसेट्स और प्रोपर सबसेट्स हमने पिछली वीडिय में पढ़ा था तो इंवर मैं रिवाइज को आ देता हूँ कि let A be any set having n number of elements मान के चलिए एक कोई set है ए उसमें number of elements है मान लीजिए n तो जो number of subsets होंगे वो कितने होंगे 2 की power n ठीक है 2 की power n होंगे यह हम पिछली वीडियो में पढ़ चुके है जो जो बच्चे new है जिन्होंने पिछली वीडियो नहीं देखी तो मैं suggest करूँगा कि वो एक बार पिछली वीडियो में subsets और proper subsets के बारे में पढ़ ले ठीक है तो मैं एक बार दिखा जैता हूँ आपको यह हमने पिछली वीडियो में किया था कि जो total number of elements अगर किसी set में n है तो total number of subsets ऐसे हमने बनाया था 2 की power n बनेंगे ठीक है और proper subsets में जैसे मैं और लेड़ी बता चुका हूँ आपको कि जो एक set होता है वो खुद ही नहीं आता जैसे उसके हमने अगर जैसे हम बात करने यह 1,2,3 एक set है जिसमें number of elements है जो 3 है cardinal number इसका 3 तो इसके 2 की power 3 मतलब 8 subsets बनेंगे ठीक है तो यह सारे subsets है लेकिन यह जो S8 है 1,2,3 यह subset तो है लेकिन जो इसको हम proper नहीं बोलेंगे तो यह proper subset में नहीं आएगा तो यह cancel हो जाएगा यहां से तो जो total number of proper subsets कितने रह जाएगे फिर एक कम होगे 8 minus 1 कितने रह जाएगे 7 आ गए तो एक formula बन जाएगा हमारा कि number of proper subsets है जो होँगे 2 की power and sorry 2 की power and minus 1 तो इसके बाद हम आज next start करते हैं जो topic है हमारा next वो है power set power set तो जैसे कि आपको पता है power set power set का मतलब है simple सी बात है कि कोई भी set है जो ठीक है उसकी power power पावर का मतलब होता है कि जसे हम अगर कुछU जैसे खा रहे हैं हो ये खानी से हमें क्या मिलते हैं團 budget को मिलती हैं क्योंकि खाना खाने से हमारे अंदर protein सारी चीज़ चलेगी तो पावर सेट का मतलब होता है एक सेट उसके जितने भी सबसेट होंगे वह सारे एक सेट में आ जाएंगे तो उस सेट को हम जिसके भी सबसेट थे उसका क्या बोलेंगे पावर सेट बोलेंगे तो आप लिख सकते हैं कि it is the set of all all subsets of a set ठीक है एक सेट के सबसेट का सेट सेट उसको हम बोलेंगे पावर सेट जैसे मान लिखते हैं कि लेट यह हमारा मान लेजे एक सेट है वन तो तुसके अब सबसेट क्या बनें एक तो एमटी सेट हो गया सेकिंड हो गया वन थर्ड हो जाएगा टू फोर्थ हो जाएगा वन टू अब देखिए कि इसके चार सबसेट हो गया क्योंकि इसका काटिनल नमबर तू था तो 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 अगर मेरे को लिखना है पावर सेट ओफ ए तो पावर सेट इस दस सेट ओफ पहल सेट जितने वी सबसेट हैं एमटी हो गया वन हो गया यह साड़ ऐसेट हैं तो यह चारों के चारों सबसेट हैं जो वह इस सेट के अंदर आ गए तो यह बन हुआ जाएगा हमारा पावर सेट ठीक है तो अगर हम से पूछा चाहिए कि इसमें एलिमेंट्स कितने होगे से ठीक नमेंट्स इन पावर स्ट तो उवेसे है वी फोर्मला आये गा 2 की पावर n का तो यहां पर जैसे 2 पावर n नम्बर सब्सक्राइब यहां यहां पर क्या है एलिमेंट हो रहे हैं और यह सब सेट है जो कि इस एक हैं सारे तो इन सारे सबसेट को हमने एक अठहा करके úsen बुना दिया तोम उसको क्या वोलेंगे आपके एक अब नbrar को अब चांवते हैं जुनिवर्सल सर्थ ए उनिवर्सलCause देम सबसे दें तो युनिवर्सल्स होता है ऐसे सटस्थ दो सबसे बढ़ा एक हम लीजिए ए नग को फिर यह इन raises ले लिया 1234 567 89 तिक अब मानी जेए एक सेट है 123 यह भी है 234 जितने भी होंगे सेट 567 एट 910 ये सारे के सारे इसी मेंसे निकलेंगे ठीक है तो ये जो यू हो गया ये इन सब का क्या हो गया एक यूनिवर्सल सेट हो गया यूनिवर्सल सेट मतलब बड़ा सेट जिसके अंदर से बाकि सारे सब्सेट बनते हैं ठीक है जाच यह मैं के एक जामपल ले लेते हैं मानने के चलिए एक सेट है पी सेट ऑफ और और इवन नंबर्स सेट ओफ और इवन नंबर है क्यों है सेट ओफ ओफ और ओड नंबर्स थिक और आर हमान लेजिए सेट ओफ और प्राइम नंबर्स अब ज़रे धान दीजिए इन में से श्क यह तीनों से जबते हैं यह इवन नंबर्स दीटा और नंबर का तो लेकिनवार्ष रसाट किया होगा आर शेक्रेट आरे टिक है जिसमें से यह टीन वाने हों है ठीक है तो इन तीनों के लिए जोबाएऽ अब क्या बताएंगे वहाइं आnyt यह सैट ओफ अर्ड ल टो यह जो पी हे यह क्लें आप यू का क्यों क्या है यह सा आ यह पुरकर सथer date क्या है य क्या आपिशतव कब मालो को अमलिक सकते है पी जया पर चुप गयो कि खोधा सब सब्सक्राइब करेंगे तो सब्सक्राइब करेंगे तो इससे पहले एक और आपको इंपोर्टेंट चीज है वो बता देते हैं देखिए हमने अपने ध्यान जाएबा एक सिंबल बढ़ा था अगर आपको याद आ रहा हो यह बिलॉंग श्टू ठीक है यह कुछ सिंबल जाएं आप ध्यान रखें यह बिलॉंग श्टू का सिंबल हैं अगर हम ऐसे कर देते हैं यह सब सेट का हो जाता है और यह हो जाता है कि प्रोग पर है कि सबसेट ठीक और इनी का अगर आप नेगटिव की बात करें जैसे अगर आप ऐसे कर दें इसको तो यह बन जाएगा कि डर्ज नोट कि बिलॉंग ऐसे ही यह इसको कट करते हैं यह बन जाएगा नोट सबसेट कि सबसेट नहीं है ऐसे करते हैं यह बन जाएगा नोट पर अधिक तो तो कहीं बर क्वेस्टिंज आ जाते हैं आपके पास जैसे कि मैं एक व्यूस्टिन ले लेता हूं कि माल लीजिए कि लट ए आपके पास है वन टूँग त्रीज आपके पास क्वेस्टिन क्या हैंगे जैसे पार्ट मैं कर लेता हूं तो पहला है जैसे वन और यहां फिल आप है यहां पर यह लिखा हुआ हुआ और यहां पर यह वन है कि देखो फिल परिया और मैं लिख दूँए हाँ पर थ्री जां इले दिया तो एक लिख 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 देंसे फॉर यह यह लिख दिया इस फॉर होगा है यह लिख दिया ठीक है और फॉर फाइव लिख दिया ठीक है आपको क्या गरना है आपको सिर्फ लेजी शिर्फ यह दो सिप्र यूज़ करने आपको यूज़ करने हैं एक तो बिलोंग्स इनको यूज़ करने इन में तो क्या करोगे तो सबसे पहले धान दीजिए इसमें जो यह हम लिखते हैं ना ए ठीक है यह सैट है और यह जो लिख्खों में है बन टू और यह एक सैट बना हुआ है थ्री फोर फाइब ध्यान रखिए प्रैकेट्स तो यह ब्रैकेट्स हुआ हुआ हो अगर तो वह सारे एलिमेंट्स होंगे इस सेट के एक चीज ठीक है दूसरी चीज ब्रैकेट्स करली ब्रैकेट्स जहां भी लग गया वह एलिमेंट्स की बजाए सेट बन जाएगा जैसे कि हम देखते हैं से बन है वन का यह से क्या लेशन है अब इन में से वन बिलोंग्स टू ए और वन इस दा प्रोपर सब्सेट ओफ ए ध्यान रखें वन पर देखो कहीं भी ब्रैकेट्स नहीं लगे हुई तो इसका मतलब यह क्या है सेट तो यह है यह नहीं ठीक है तो हम दिखेंगे वन बिलोंग्स टू है ठीक है इसका सेगेंड पार्ट देकिए इसका सेगेंड पार्ट में यहां पर देखिए वन पर ब्रैकेट्स लगी हुई है इसका मतलब क्लियर है कि यह एक सेट है एक तो यहां पर आएगा सिंबल यह बाना ऐसे 4 देख लेजिए 4 क्या है ओविस है इस पर ब्रैकेट्स लगीने हुई यह element है element के लिए हम यह लिखेंगे आप याद रखने का तरीका आप जनरली याद रख सकते हैं जैसे यह है यह एक शेप यह बता रहा है तो यह element के लिए पर जैंट करेंगे ई-4 element या element आप याद रखने का तरीका है जैसे भी याद रखें यह जो शेप है element के बताएगी और सी सी मतलब सेट वैसे सेट तो सीट होता है लेकिन हम वैसे याद रख सकते हैं सी मतलब सेट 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 यह हम शेट सेट के लिए यूज्डे है उसी को यह पर फोर मैं वह तो इद बानेगी घुर ओने सी लेख अब यहाँ देखिए यह जो फोर रहे यह ब्रेकेट से लग गए तो ब्रेकेट से लगते है यह क्या कि बच्चे सोचते हैं कि यह ब्रकेत्स लगे हुई है तो इसका मतलब क्या है यह ओडायट कर देगी स्बसेट कि गलत है доб क्यों क्यों कि आप सेट के ंदर देखिए जो यह ठूभिर्टई हे तो यहां पर यह एजर्ट गूंनोंट होगा है कि एक एलिमेंट है तो जो ये थार्ड क्वेस्टन aja हमारा इसमें जो इफ जो ये थ्री है ऐसे हम लिखें यह पिलॉंगस टू आएगा hiç कि अगर इस उसे नगा दे ए बेज़स यह एक तो काफी इंपोर्टेंट है यह चीज़ है तो आप द्यान लखेंगे तो नेक्स्ट जो एक्सरसाइज है आपकी वह ज़रा एक बार देख लेते हैं 1.3 एक्सरसाइज देखिए यह फिलप्स है आपको बताना है कि कौ सा संसेट है जिसे कि यह फ़र्ष्ट है लिखा है इसमें पर यह पर या तोधिन परस संसे यह यह वाल पर संसेत नहीं है आप टू अशिरी फोर्प यजिए यह तो नहीं तो अब A, B, C देखिए, यहां B, C, D है, A है ही नहीं, तो यह प्रॉपर सबसेट नहीं है, तो ऐसे चेक करने हैं आपको, ठीक है, प्रैक्टिस कर लेना आप इनकी, और यह जो next है, इसमें भी आपको trifles बता लें, जैसे A, B है, यहां पे B, C, A है, ठीक है, तो देखिए, A, B, य लिख रखा है, note the subset, तो यह क्या है, false होगा, ठीक है, तो आप ऐसे practice कर सकते हैं, और देखिए, question जो मैंने अभी बताया था, आपको यह, belongs to proper subset, ठीक है, तो यह question है, question number 3, तो इसमें आपको बताना है, कौन सा correct है, कौन सा incorrect है, ठीक है, देहान से देखिए, जैसे, first question ही देख काफी important part है, तो वही इन्होंने mention कर रखा है, जैसे 3, 4 देखिए, यह symbol होगा, आपको बताना है कि यह, कौन सा, इन में से मतलब जो इन पार्ट दे रहा है, इन में से, कौन सी incorrect है, पर देखो, 3, 4 is the proper subset of A, 3, 4 क्या इसका proper subset है, अब आप देखिए, यहाँ पर बैकेट्स ही लगेगे, जिसका मतलब यह set होना चाहिए, लेकिन यह A के अंदर है क्योंकि as a element use हुआ है, तो यहाँ पर यह क्या है, element के लिए हम यह यह यूज नहीं करते है, element के लिए symbol use होगा, तो यह क्या है, incorrect, क्यों, because, reason आप लिक होगा, because, this is the element of set A, and for element, we will use that symbol rather than the proper subset, ठीक है, य यहाँ हो जाएगा, यह correct है, क्योंकि यहाँ पर element यूज हो है, ठीक है, तो आपको यह practice करनी है, इनकी, ठीक, जो next है, fourth है, इसमें आपको subsets लिखने है, जैसे मैंने भी आपको बताये थे, जैसे A है, इसके subsets, A की element है, तो 2 बनेंगे, ठीक है, यह भी है, तो 2 है, तो 2 की वीडियो आएगी, उसमें हम intervals पढ़ेंगे, ठीक है, जिसमें हम next यह questions करके देखेंगे आपको, ठीक है, जो भी है intervals की question आएगे, जो roster form, chat builder form से हम interval form में भी लिखते हैं, ठीक है, तो जो next video में हम question, जो portion करेंगे, that will be the interval, and we will try to change the chat builder form in interval form, और roster form in set builder form, और in the interval form, तो जो जिन भी बच्चों ने वीडियो पहले बारी नहीं देखी हैं, तो मैं उनको suggest करूँगा कि जो पिछली वीडियो हैं, वो सारी देख लें, एक बार, तो कि इसके बाद, जो हमारा, जो next video होगी, उसमें हम 1.3 complete कर लेंगे, और फिर मैं 1.1, 1.2 और 1.3 में से कुछ questions, जो मुझे लगता है कि मैं भी सायद आपको problem आई हो, और मैं पहले भी बता चुका हूँ, अगर आपको कोई particular, किसी question में कोई भी problem हो, तो आप जब वीडियो देखते हैं, उसके बाद आप जो comment section है, उसमें जाके बता सकते हैं, कोई भी question, तो हम उसक exercise में करेंगे, तो next exercise में जो 1.3 है, ये next topic है, जो हमारा set builder form से जो interval form हम change करेंगे, उसके बाद जो next topic आएगा, वें diagram आएगा, और हम वें diagram की बजाए 1.2, 1.3 के कुछ questions करेंगे एक वीडियो के अंतर, उसमें सिर्फ questions ही करेंगे, उसके बाद फिर हम वें diagram करेंगे, जिसमें different type of operations हम पढ़ेंगे, तो इस chapter में total 6 exercise है, और हम 3 exercises हो चुकी है, तीन अभी बाकी है, तो तब तक आप घर पे रहें, स्वस्थ रहें, ठीक है, social distancing का ध्यान रखें, और time आपके पास, और आपकर आप बहार नहीं जाएंगे, तो time ही time आपके पास, तो practice ज्याद से ज्यादा क ठीक है, तो चलते हैं, फिर हम next video जो आएगे आपकी ध्यान रखें, जो internal form है आपकी, वो हम करवाएंगे, तब तक आप जो previous videos को देखके एक idea लगा लिएजी, उन बच्चों के लिए especially, जो new हैं, जिनोंने आज ही ये video देखे हैं, पीछे के नहीं देखी, तो आप पीछे क ये भी सारी videos देख लीजी, कोई problem हो, वो बतातीजी, हम next video में फिर उसको solve करेंगे, ठीक है, thank you very much